देखिए सर, चाल समय और दूरी, टाइम एंड डिस्टेंस का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखिए। एक नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कहता है कि एक आदमी क्या है, एक आदमी किसी निश्चित दूरी x kilometre प्रति घंटे की चाल से जाता है और y kilometre प्रति घंटे की चाल से आता है। वह दोनों यानी आने और जाने में टी घंटे लगाता है, तो दूरी ज्ञात कीजिए। देखिए हमारे पास क्या है, ये कोई डिस्टेंस है। डिस्टेंस हमें यहाँ पर आने व जाने की दोनों डिस्टेंस फिक्स है। कोई व्यक्ति है वो x kilometre x kilometre प्रति घंटे की चाल से जाता है और इधर से y kilometre प्रति घंटे की चाल से आता है। ऐसा करने में उसे टी समय लगता है। तो हमें दूरी ज्ञात करनी है। दूरी का मतलब क्या, हमें डिस्टेंस निकालनी है। ठीक है, हम जानते हैं कि speed is equal to यानी चाल बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। यानी चाल बराबर ये क्या आपकी चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे में समय, दूरी बटे में समय होता है। अगर हम ऐसे टाइम निकालूं तो टाइम बराबर कितना हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। ठीक है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अब क्या है कि आने व जाने में कितना समय खर्च हुआ है, टी समय खर्च हुआ है। अब मैं पूछता हूं कि यदि डी डिस्टेंस को, यदि कितने को, यदि वो डी डिस्टेंस को एक्स किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाता है तो कितना समय लगेगा, तो उसे लगेगा डी बटे स्पीड कितनी, एक्स प्लस। अब मैं आपसे कहता हूं यदि उसे डी डिस्टेंस को यानी वाई किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से आता है तो कितना हो जाएगा, डी बटे में वाई। अब क्या करना है, टी इक्वल टू यहाँ डी कॉमन ले लेते हैं, one upon x plus one upon y, one upon y. ठीक है, तो टी इक्वल टू कितना हो जाएगा, डी इंटू यहाँ एलसीएम ले लेते हैं। जब x into Y का एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा, y plus x. अब क्या करना, आपको d की वैल्यू निकालनी है। तो जब हम d की वैल्यू निकालेंगे तो जब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा का आपके पास क्या हो जाएगा, t upon में x plus y into x into y. यानी हम कह सकते हैं जो डिस्टेंस है, जो दूरी का फॉर्मूला बनेगा वो क्या बनेगा, s इंटू एस टू और अपॉन में एस वन प्लस में एस टू। और जो ये समय है टी, जो ये टी है, ये टी क्या है, sum of time, sum of time in both ways, both ways. यानी कह सकते हैं कि समय का योग आने व जाने में। तो आपका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो t upon x plus y into x into y, यानी ए ऑप्शन जो होगा आपका करेक्ट ऑप्शन होगा।